नमस्कार, मैं दीदी फौजर और आप देख रहे हैं हमारे साथ the Nagari news. जैसा कि सभी को बेसब्री से इंतजार था, Hrithik Roshan और Deepika Padukone की नई movie fighter आज थिएटर्स में एंट्री ले चुकी है। एक्शन फिल्म हो, पाकिस्तान के कुछ सिर्फ विलेन हो, हीरो हमारा फौजी हो, कुछ दर्द भरी एहसास हो, साथ ही एक दो तड़कते भड़कते गाने हो, बस हिंदी सिनेमा का ये ताजा तरीन बॉक्स ऑफिस फॉर्मूला काम कर जाता है। ये सच है कि एक्शन फिल्म दुनिया भर में सबसे ज्यादा कारोबार करने वाली फिल्मों की श्रेणी में आता है, लेकिन फिल्म fighter एक मसाला फिल्म से ज्यादा भारतीय वायुसेना का शेष रोल प्ले कर रही है। ये फिल्म दिखाती है कि भारतीय वायुसेना अगर ठान ले तो मजाल है पड़ोसी मुल्कों की कि वो भारत की तरफ एक बार आंख उठाकर देख लें। फिल्म fighter की तुलना टॉम क्रूज की फिल्मों से की जा रही है, यानी कि टॉप गन और टॉप गन मैवरिक के साथ। इसके साथ ही कंगना रनौत की तेजस से भी इसकी तुलना की जा रही है। पर Hrithik Roshan और Deepika Padukone है इस बार सिनेमा घरों में। ऐसा कहीं नहीं देखा जाएगा कि इन दोनों को देखने दुनिया भर के लोग ना आए। इसके साथ ही Hrithik Roshan Deepika Padukone पे फिल्माया गया गाना इश्क जैसा कुछ फिल्म में ना देखकर फैंस को निराशा हो गई है। Fighter को भारत की पहली एयर एक्शन यानी कि हवा में एक्शन वाली फिल्म बताया जा रहा है। Fighter movie की कहानी क्या है, चलिए जानते हैं। कश्मीर के पुलवामा में भारतीय सुरक्षा बलों पर हुए हमले में 40 जवान शहीद हो गए। इस हमले में खूंखार आतंकवादी अजहर अख्तर यानी कि ऋषभ साहनी ने अंजाम दिया है। भारतीय वायुसेना की आतंकवादियों को महातोड़ जवाब देने वाली ऑर्डर मिले हैं। इस मिशन को अंजाम देने के लिए ग्रुप कैप्टन राकेश जयसिंह उर्फ AnilKapoor को अपनी एयर ड्रेन यूनिट की लड़ाकू pilot squadron leader Shamsher Pathania उर्फ Hrithik Roshan, squadron leader Meenal Rathore उर्फ Deepika Padukone, लीडर सरताज गिल उर्फ करण सिंह ग्रोवर, उनके साथ लीडर अक्षय ओबराय को इसका जिम्मा सौंपते हैं। इस मिशन में कई आतंकी कैंप भी तबाह हो जाते हैं। बौखलाए हुए पाकिस्तानी एयरफोर्स भारतीय हवाई ठिकानों पर हमला भी कर दे, जिसका भारतीय वायुसेना को महातोड़ जवाब देने के लिए भी बोला जाता है। इस झड़प में भारतीय पायलट ताजा और बादशाह एलओसी के पार कर देते हैं। इसके साथ ही पाक के फौजियों ने उनको बांदी बना लिया होता है। इससे आगे की कहानी जानने के लिए सिनेमा घरों में जरूर जाइए। ऐसी न्यूज अपडेट्स के लिए बने रहिए हमारे चैनल The Nagari News के साथ। धन्यवाद।